आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग bihar polytechnic lateral entry के स्टूडेंट हैं, क्योंकि इस वीडियो में आप लोग के द्वारा जितने भी क्वेश्चन किए गए हैं पिछले कुछ दिनों में, तो सभी क्वेश्चन का आंसर देने वाले हैं। जैसा कि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किया गया है रजिस्ट्रेशन को लेकर के, इसके साथ साथ कुछ स्टूडेंट का भी क्वेश्चन था कि सर आखिर कितना रुपये देना होगा रजिस्ट्रेशन के लिए, और कुछ स्टूडेंट का भी क्वेश्चन था कि सर जब रजिस्ट्रेशन होगा तो उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट देना होगा और आखिर जो हम लोग का क्लास है कब से शुरू हो जाएगा। तो अगर आप लोग भी bihar polytechnic lateral entry के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ताकि आपके जो भी क्वेश्चन हो, आपके जो भी डाउट हो, वो सभी के सभी क्लियर हो जाए। तो चलिए सबसे पहले आप सभी को बता दें कि आखिर जो आप लोग का क्लास है कब से शुरू हो जाएगा। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा, आप लोग नोटिस देखे होंगे, वहां पे ऑफिशियल रूप से आप सभी को बताया गया था कि जो आप लोग का क्लास है वो फाइनली 9 अक्टूबर से शुरू हो जाएगा। लेकिन ये था ऑफिशियल रूप से। बहुत ऐसे भी पॉलिटेक्निक कॉलेज है जहां पर 9 अक्टूबर से पहले भी जो आप लोग का कॉलेज है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो आप सभी को बता दें, अगर नोटिस नहीं आता है तो आप सभी को अपने पॉलिटेक्निक कॉलेज में पढ़ने के लिए 9 अक्टूबर से जाना है। अगर नोटिस आ जाता है तो आप लोग 9 अक्टूबर के पहले भी जा सकते हैं। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा, बहुत ऐसे पॉलिटेक्निक कॉलेज है जहाँ पे 3 अक्टूबर से ही क्लास स्टार्ट हो रहा है, कहीं पे 4 से होगा, कहीं पे 5 से होगा। मतलब लेट लेट आप लोग अगर देखते हैं तो 9 अक्टूबर तक सभी पॉलिटेक्निक कॉलेज में क्लास स्टार्ट हो जाएगा bihar polytechnic lateral entry का। तो जितने भी स्टूडेंट का क्वेश्चन था कि sir bihar polytechnic lateral entry third sem का जो स्टूडेंट है उनका क्लास आखिर कब से शुरू होगा, तो आप सभी को बता दें 3 अक्टूबर से लेकर के 9 अक्टूबर के बीच में जो आप लोग का क्लास है लगभग में सभी जगह शुरू हो जाएगा। अगर आप लोग अपने पॉलिटेक्निक जो कॉलेज है वहाँ के व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होंगे तो वहाँ पे ऑलरेडी मतलब नोटिस आ गया होगा कि जो आप लोग का क्लास है आखिर कब से शुरू होगा। आपको फिर से बता दें, कहीं पे 3 से होगा, कहीं पे 4 से होगा, कहीं पे फा-, मतलब 5 अक्टूबर से होगा। लास्ट लास्ट 9 अक्टूबर तक सभी पॉलिटेक्निक कॉलेज में क्लास स्टार्ट हो जाएगा।
तो इस वीडियो
वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारी और आप सभी की अपनी youtube channel diploma classes पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले, इसके साथ साथ जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस कर दे, ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के पास जाते रहे। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो आप सभी को बता देते हैं कि आप सभी की अपनी youtube channel diploma classes के माध्यम से bihar polytechnic lateral entry से संबंधित जितने सारे अपडेट हो, चाहे छोटे अपडेट हो, चाहे बड़े अपडेट हो, चाहे आपका कोई भी क्वेश्चन हो, सबका क्वेश्चन का आंसर सिर्फ और सिर्फ diploma classes के माध्यम से ही आप सभी को दिया जाता है। शायद आप सभी को मालूम होगा क्योंकि आप लोग हमसे पिछले वन ईयर से जुड़े हुए हैं। जब से आप लोग फॉर्म फिलअप का इंतजार कर रहे थे, सबसे पहले आप सभी को diploma classes के माध्यम से ही बताया गया था कि फॉर्म कब आएगा, फॉर्म कब से लेकर के कब तक फिलअप किया जाएगा, इसका एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम में क्वेश्चन कैसे आएंगे, रिजल्ट कब आएगा, काउंसलिंग कैसे होगा, एडमिशन कैसे होगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, यानी कोई भी अपडेट हो सबसे पहले आप सभी के पास diploma classes YouTube channel के माध्यम से ही आप सभी के पास पहुंचाया जाता है। और आगे भी जब आप लोग का सेमेस्टर एग्जाम होगा तो उसमें जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप सभी को पहले ही बता देंगे कि कौन-कौन से टॉपिक से आप सभी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसीलिए आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। एक बात आप सभी को और भी बता दें, जो भी लोग रजिस्ट्रेशन से संबंधित कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप सभी लोग इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है diploma classes वन और उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो आप सभी को अगला वीडियो में भी बता देंगे कि जो आपका र-, र-, रजिस्ट्रेशन है आखिर आप लोग अपने ही मोबाइल से कैसे कर सकते हैं, अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो। तो चलिए इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। इसके साथ साथ आप सभी को फिर से बता दें आखिर आपको कौन से पॉलिटेक्निक कॉलेज में कौन सा ब्रांच मिला है, इंस्टाग्राम पर एक बार मैसेज जरूर कर दीजिएगा ताकि आप सभी के पास जो सेमेस्टर का सिलेबस हो आप सभी के पास शेयर कर सके। ठीक है, क्या करना होगा आप सभी को इंस्टाग्राम पर आप सभी को बता देना होगा कि आपको कौन से पॉलिटेक्निक कॉलेज में कौन सा ब्रांच मिला है, ताकि जो सिलेबस का पीडीएफ है वो आप सभी के पास शेयर कर सके। तो, तो चलिए इस वीडियो को आगे कंटिन्यू कर सभी को बता दें आखिर कितना रुपए देना होगा।
चलिए आप हैं।
तो आप लोग देखे होंगे जो पिछला नोटिस था उसमें आप सभी को बताया गया था कि 500 रुपीज आप सभी को देना है रजिस्ट्रेशन के समय, लेकिन वहां पे कुछ मिसप्रिंट हो गया था। फिर इसको मॉडिफाई किया गया और आप सभी को बताया गया कि रजिस्ट्रेशन के टाइम आप सभी को 800 रुपये देने होंगे। तो आप लोग कंफर्म हो जाए, जब आप लोग का रजिस्ट्रेशन होगा तो आप सभी को अपने मोबाइल से, नेट बैंकिंग से, यूपीआई से, आप जहां से पेमेंट कटा सकते हैं वहां से कटा सकते हैं। आप सभी को 800 रुपये देना होगा। और आखिर कब से होगा, तो जो आप लोग का र-, रजिस्ट्रेशन है वो फाइनली 26 सितंबर से शुरू हो गया है। ठीक है, इसके लिए जो आपका पॉलिटेक्निक कॉलेज है ऑलरेडी एक नोटिस निकाल दिया होगा।
क्या होता है, SBTE भी पूरे bihar polytechnic का मतलब बोर्ड होता है, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी सभी पॉलिटेक्निक कॉलेज अपना अपना नोटिस निकालता है कि कौन से ब्रांच में जो जो मतलब रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आप सभी को किस दिन उसको जो हार्ड कॉपी है उसको सबमिट करना होगा। अगर आप सभी लोग अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हुए होंगे तो आप सभी के पास बिल्कुल नोटिस आ गया होगा कि जो आपके पॉलिटेक्निक कॉलेज है उसका रजिस्ट्रेशन का डेट क्या है। वैसे आप सभी को बता दें ऑफिशियल रूप से जो डेट है वो 26 सितंबर है और आखिर पेमेंट कितना है तो 800 रुपये है। अब चलिए आप सभी को बता दें कि रजिस्ट्रेशन में आखिर आप सभी को गलती क्या-क्या नहीं करना है। यही गलती मैक्सिमम लोग करते हैं और उनका जो पॉलिटेक्निक लाइफ है वो बर्बाद हो जाता है। देखिए, जब आप सभी का र-, रजिस्ट्रेशन होगा तो उस टाइम आप सभी को एक ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देना होगा। तो आप लोग क्या करते हैं, अपने मम्मी या पापा का जो मोबाइल नंबर है या ईमेल आईडी है उसको दे देते हैं। ये आपको गलती नहीं करना है। जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है आपको अपना देना है या वही ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर देना है जो आपके साथ 2 साल तक रहे। क्योंकि जैसा कि आप सभी को मालूम होगा जो आप लोग का bihar polytechnic lateral entry है ये 2 साल में आप लोग का जो पॉलिटेक्निक है उसको कंप्लीट करा देगा। और 2 साल के अंदर जितने भी मैसेज आएगा, जितने भी मेल आएगा, आपके वही मोबाइल नंबर वही ईमेल आईडी पर आएगा और इसको किसी भी हालत में किसी भी शर्त पर इसको चेंज नहीं किया जा सकता है। और स्टूडेंट लोग क्या करते हैं, किसी का भी मोबाइल नंबर दे देते हैं, किसी और का ईमेल आईडी दे देते हैं, लेकिन क्या होता है बाद में वो गुम हो जाता है। अगर आप लोग किसी और का दे देते हैं और बाई चांस आपका मोबाइल है या ईमेल आईडी है वो कहीं पे खो जाता है, उसके बाद क्या होता है, आप सभी का जो यूजर आईडी और पासवर्ड है अगर आप लोग उसको भूल जाते हैं तो उसके बाद क्या होगा, जब आप लोग फॉरगेट कीजिएगा तो जो उसका ओटीपी होगा उसी मोबाइल नंबर उसी ईमेल आईडी पर जाएगा और वो आपके पास होगा नहीं, तो उस हालत में क्या होगा, आपका पॉलिटेक्निक से एडमिशन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस गलती को नहीं करना है, उसी मोबाइल नंबर उसी ईमेल आईडी को देना है जो आपके साथ कम से कम 2 साल तक रहे। कुछ स्टूडेंट का भी क्वेश्चन था कि सर जब हम लोग का काउंसलिंग हुआ था, जब हम लोग पॉलिटेक्निक का फॉर्म फिलअप किए थे, क्या वही मोबाइल नंबर वही ईमेल आईडी को देना है? तो बिल्कुल आप लोग दे भी सकते हैं या यहाँ पर उसको चेंज भी कर सकते हैं। अभी आप लोग को जो देना होगा इसी को 2 साल तक यूज करना होगा। तो ये आपका क्वेश्चन रहा कि क्या क्या गलती नहीं करना है। अब क्वेश्चन है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट देना है रजिस्ट्रेशन के समय। तो देखिए आप सभी को एक बात बता दें, हर एक पॉलिटेक्निक कॉलेज से अलग-अलग नोटिस पब्लिश किया गया है, जहां पे आप सभी को बताया गया है कि जब आप लोग का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो उसका जो हार्ड कॉपी है, हार्ड कॉपी के साथ क्या-क्या जमा करना है। देखिए मैट्रिक का मार्कशीट आप सभी को जमा करना है, उसका जीरोक्स, इंटर का मार्कशीट जो लोग lateral entry से है, ठीक है, तो आप लोग ट्वेल्थ का जो मार्कशीट है उसको दीजिएगा। अब कुछ लोग बोलेंगे कि सर हम लोग आईटीआई से है तो हम लोग क्या करेंगे, तो जो लोग आईटीआई से है तो आप लोग अपना आईटीआई वाला डॉक्यूमेंट दीजिएगा। इसके बाद जो आप लोग का एडमिशन हुआ होगा तो एडमिशन का जो स्लिप होगा उसका आप सभी को देना होगा जीरोक्स। उसके बाद जो आप सभी का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्लिप होगा उसका भी आप सभी को जीरोक्स देना होगा। उसके बाद जो आप सभी का सीट अलॉटमेंट लेटर है उसका भी आप सभी को जीरोक्स है उसको देना होगा। इसके साथ साथ जो आप सभी का हार्ड कॉपी है रजिस्ट्रेशन का उसको भी देना होगा, उस पर एक फोटो को चिपका देना होगा। तो बस यही है आप सभी का क्या क्या प्रोसेस था, जो आप लोगों का क्वेश्चन था, उम्मीद है जितने भी क्वेश्चन था सबका आंसर दे दिए हैं। फिर आप सभी को बोलते हैं आपके पास कोई भी क्वेश्चन होगा, कोई भी डाउट होगा तो आप लोग diploma classes के इंस्टाग्राम आईडी diploma classes one आप लोग वहां पर मैसेज कीजिएगा, आपका जो क्वेश्चन होगा उसका आंसर हम दे देंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you.